हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, मैंने काफ़ी पहले एक वीडियो डाला था कि Train में आप कितना सामान ले जा सकते हैं। और दोस्तों, आज के video में हम जानेंगे कि Train Mein Parcel या फिर luggage kaise book किया जाता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं Rahul और आप देख रहे हैं RailJourneyWithRahul। दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं parcel और luggage booking में अंतर क्या होता है। तो parcel booking उस booking को कहते हैं जिसमें आप अपने parcel या जो सामान होता है उसके साथ आप ट्रेवल नहीं करते हैं, केवल उसको ले जाकर parcel ऑफिस पे बुक कर देते हैं और आपका सामान जो है अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच जाता है। दोस्तों, अब बात करते हैं luggage booking की। तो luggage booking में आपके पास एक वैलिड रिजर्वेशन टिकट होना चाहिए जिसके पीएनआर नंबर से ही आपका luggage उस Train में बुक किया जाएगा और इसमें आप अपने luggage के साथ ट्रेवल भी कर सकते हैं। दोस्तों, इसको हम अगर अलग शब्दों में समझें तो parcel booking जो होती है उसमें आपका जो parcel रेलवे अपने हिसाब से किसी भी Train से अपने गंतव्य स्थान पर उसको पहुंचाता है। और luggage booking में आप किसी पर्टिकुलर Train में अपने luggage के साथ सफ़र भी करते हैं और आपका luggage भी उसी Train में उस गंतव्य स्थान तक जाता है। इसको एक तरह से ऐसे भी कह सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि किसी Train में कोई parcel या फिर luggage बुक करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है। तो चलिए इसे नंबर वाइज समझते हैं। दोस्तों, नंबर एक, आपको किसी रेलवे स्टेशन पर जाना होगा जो कि आपके नज़दीक में हो और उस स्टेशन पर parcel हाउस की booking की सुविधा जो है वो होनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि जो बहुत छोटे स्टेशन होते हैं उन पर parcel booking की सुविधा नहीं होती है, parcel हाउस नहीं होता है। नंबर दूसरा है, आपको अपना luggage जो है अच्छी तरह से पैक करना होगा और उस पर अपना नाम, मोबाइल नंबर, एड्रेस वगैरह मेंशन करना होगा। और अगर आप कुछ ऐसा सामान भेज रहे हैं जो जैसे कि फल वगैरह, कपड़े या फिर बुक्स वगैरह हो गए, मतलब जिनकी पैकिंग एक बॉक्स की तरह हो, तो उस पर आप ये सब मेंशन कर दीजिए। अगर आप जैसे बाइक वगैरह भेजते हैं तो उस पर ये सब चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। दोस्तों, अगर आपको बाइक booking के बारे में जानना है तो मैंने उस पर डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, आप इस आई बटन पर क्लिक करके उसको देख सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने दूसरे नंबर की तरफ। नंबर तीसरा है कि अगर आप parcel या luggage बुक कर रहे हैं तो उसके लिए आपको parcel हाउस जाना होगा और अपने उस सामान का वज़न कराना होगा। फिर उसके बाद उस parcel हाउस में जो वहाँ के अधिकारी होते हैं लाइक बाबू वगैरह, उनके पास जाना होगा और वहाँ आपको दो तीन फार्म भरने पड़ते हैं जिसमें आपको अपने luggage की सारी डिटेल देनी पड़ती है और आप उसको किस स्टेशन से किस स्टेशन तक भेज रहे हैं सारा कुछ उसमें मेंशन करना पड़ता है। और इसके साथ ही आपको एक आईडी प्रूफ की जेरॉक्स कॉपी भी देनी पड़ती है। इसके बाद आपको उस luggage के वज़न के हिसाब से पैसे देने पड़ते हैं। फिर आपको जो वहाँ का जो अधिकारी रहता है बाबू वगैरह, वो आपको एक रसीद देते हैं जिसे बिल्टी कहते हैं और इसी बिल्टी को दिखाकर आपको अपना सामान वापस मिलता है।
दोस्तों, अगर आप luggage बुक कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर Train में तो सारी फॉर्मेलिटी सेम ही रहेगी, बस आपको अपना पीएनआर नंबर भी देना पड़ेगा। दोस्तों, अब जानते हैं कि रेलवे luggage booking पर प्रति किलोमीटर के हिसाब से कितना चार्ज लेती है। तो इसके लिए हम 50 केजी का एक एग्जांपल ले लेते हैं। अगर आप 50 केजी का सामान बुक करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट जो किलोमीटर के रेंज हैं उन पे हम आप देखते हैं कि कितना चार्ज लेती है रेलवे हमसे। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप 1 से 10 किलोमीटर तक अपना सामान बुक करते हैं तो आपको 50 केजी का जो है वो सात रुपये अड़तीस पैसा आपको पड़ेगा। और अगर आप 50 केजी का ही सामान 90 से 100 किलोमीटर तक के लिए बुक करते हैं तो आपको बयालीस रुपये उन्नीस पैसे पड़ेगा। वहीं 490 से अगर 500 किलोमीटर के लिए 50 केजी का सामान बुक करते हैं तो एक सौ अड़तीस रुपये पड़ेगा। और अगर आप 990 से 1000 किलोमीटर के लिए 50 केजी का सामान बुक करते हैं तो दो सौ बावन रुपये आपको पे करने होंगे। तो दोस्तों, ये थी कुछ रेलवे की luggage चार्जर जो प्रति किलोमीटर के हिसाब से हैं। आपको रेलवे के parcel वेबसाइट पे ये सारी डिटेल, फुल डिटेल जो है वो देखने को मिल जाएगी। और मैं, अगर आप इसको पूरा जानना चाहते हैं तो मैं इसको अपने डिस्क्रिप्शन में इसका PDF दे दूंगा, वहां से आप प्रॉपर तरीके से हर एक रेंज का जो luggage चार्ज है वो आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, जानते हैं कि अगर आप एक बाइक बुक करते हैं तो बाइक के केस में वॉल्यूम के आधार पर चार्ज लिया जाता है। एक साधारण बाइक के लिए जो ट्रांसपोर्ट का चार्ज है वो लगभग एक से डेढ़ रुपये प्रति किलोमीटर आता है। और उदाहरण के तौर पर अगर आप या किसी नॉर्मल बाइक को 500 किलोमीटर तक भेजते हैं तो उसमें जो है लेबर चार्ज वगैरह जोड़कर हज़ार से बारह सौ रुपये का खर्च आता है। और अगर आप बाइक को पैकिंग वगैरह करवाते हैं तो उसका भी दो ढाई सौ तीन सौ पड़ जाएगा। तो मोटा मोटा आप देखें तो चौदह से पंद्रह सौ रुपये आपको बाइक का जो चार्ज है वो आपको पड़ जाएगा। दोस्तों, ये तो थी parcel और luggage booking की जानकारी और इसके साथ में इसके चार्जेस की जानकारी। अब जानते हैं कि अगर आप अपना सामान अपने गंतव्य स्थान से समय से नहीं ले जाते हैं तो रेलवे आपसे कितना चार्ज लेता है। ये दोस्तों, अगर आपका parcel है तो आप उसको 10 घंटे वहाँ छोड़ सकते हैं, उसका आपको कोई चार्ज नहीं पड़ेगा। उसके बाद से एक रुपये प्रति घंटे के हिसाब से आपको चार्ज लिया जाएगा। और आपका बाइक वगैरह है या कोई luggage है तो उसको जो है छः घंटे तक आप वहाँ छोड़ सकते हैं। उसके बाद दस रुपये प्रति घंटे के हिसाब से आपको चार्ज किया जाएगा। और पूरा दिन अगर वहाँ पड़ा रहता है तो ढाई सौ रुपये पर डे के हिसाब से आपसे चार्ज लिया जाएगा। तो इसलिए आपका जब सामान पहुँच जाए तो आप जल्दी से जल्दी वहाँ से आप उसको रिसीव कर लीजिए।
तो दोस्तों, parcel और luggage booking से संबंधित ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको अभी भी कोई डाउट है parcel और luggage booking से संबंधित तो नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी नए video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।